Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं हरी लहसुन का Instant Achar बनाने वाली हूँ। इस वक्त हरी लहसुन बहुत ही आसानी से मिल रहा है और लहसुन हमारे लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये बहुत जल्दी बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। आप इसे तुरंत बनाकर आप इसे तुरंत कंज्यूम कर सकते हैं, तुरंत खा सकते हैं। तो आइए recipe शुरू करते हैं। मैंने 250 ग्राम लहसुन ले लिया है और इसका जो रूट के साइड का जो पोर्शन है उसे हम कट कर देंगे और जो थोड़ी सी ऊपर में सूखी सी पत्तियां हैं उसे हम निकाल देंगे और लास्ट में भी जो सूखी पत्ती है उसे भी हम निकाल कर बिल्कुल साफ़ कर लेंगे। इसी तरीके से मैंने सभी को साफ़ कर लिया है और अब हम इसे बहुत अच्छे तरीके से 2 से 3 पानी के साथ हम इसे साफ़ कर लेंगे। अब जो इसके ऊपर में लहसुन का पार्ट है उसे हम काट कर निकाल लेंगे, अलग रख लेंगे और जो पत्तियों का पार्ट है उसे हम काट कर छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। कुछ इतने बड़े से हम इसे कट कर लेंगे या आप चाहें तो इसे चॉपर में आप इसे थोड़ा चला भी सकते हैं जिससे ये दरदरी हो जाए। तो इसी तरीके से मैंने लहसुन का पार्ट अलग कर लिया है और पत्तियों को काट लिया है। और अब जो ये लहसुन है इसे भी हम छोटे से टुकड़े में कट कर लेंगे। और मैंने यहाँ पे एक अदरक का टुकड़ा लिया है और 4 से 5 मिर्ची ली है और इन सभी को मैं एक चॉपर में डाल दूँगी। हमने मिर्ची को भी छोटे पीसेस में कट कर लिया है और इसी तरीके से हम अदरक को भी छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। और अब हम इसे चॉप कर लेंगे। थोड़ी सी दरदरी ही रखनी है, बहुत ज़्यादा इसे पेस्ट काइंड ऑफ नहीं बनाना है और ना ही हम इसमें पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो आप देख रहे होंगे ये बिल्कुल दरदरी सी थोड़ी मोटी मोटी सी कट चुकी है। अब हम कुछ मसालों को रोस्ट करेंगे। मैंने यहाँ पे एक पैन गरम कर लिया है और 2 टेबल स्पून हमने सौंफ लिया है, 2 टेबल स्पून धनिया, 1 टेबल स्पून जीरा और 1/4 टी स्पून हमने मेथी के दाने लिए हैं और इन सभी को रोस्ट कर लेंगे। बस हल्का सा गर्म करना है जिससे कि हम इसे इसका हम एक दरदरा सा पाउडर बना सकें। तो लगभग 1 से 1.5 मिनट के लिए मैंने इसे गर्म कर लिया है और अब हम इसे थोड़ी देर ठंडी कर लेंगे। जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी तो मैं इसे मिक्सी में डालकर थोड़ी सी दरदरी इसे कूट लूँगी। मैंने वापस से उसी पैन को गर्म कर लिया है और इसमें लगभग 2 टू 3 टेबल स्पून मैंने सरसों ऑयल लिया है। जब ये थोड़ी सी ऑयल गर्म हो जाए तो हमने जो लहसुन, मिर्ची और अदरक को चॉप किया था उसे हम डाल लेंगे और इसे थोड़ी देर हम इसे भून लेंगे। थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए इतनी तक हम इसे भूनेंगे और उसके बाद जो हमने पत्तियों को कट करके रखा है उसे हम डाल देंगे और इसे भी हम थोड़ी देर भूनने देंगे।
अब मैं इसमें वन टीस्पून काला नमक, सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ। इन सभी को डालकर हम इसे मिला देंगे। अब मैं इसमें कुछ मसालों को डालूँगी। तो मैंने यहाँ पे वन टीस्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डाला है। और जो हमने मसाले बना कर रखे थे, जिसे हमने कूटा था, उसे भी हम इसमें टू टेबल स्पून मसालों को ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छी तरीके से हम भूनेंगे और थोड़ी पकने देंगे। मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है, जिससे इसमें थोड़ी सी कलर आए, तीखापन ज़्यादा ना आए। और साथ ही मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून आमचूर पाउडर भी ऐड किया है। आप आमचूर पाउडर की जगह आप चाहें तो इसमें नींबू या विनेगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे इसमें एक थोड़ी सी खटास आएगी और इसका जो तीखापन है वो बैलेंस होगा। अगर आपको ये लगे कि थोड़ी सी ड्राई हो रही है तो आप इसमें सरसों तेल ऐड कर सकते हैं। गर्म करने की इतनी ज़रूरत नहीं है, जैसे ही हम ये भूनेंगे तो वो थोड़ी सी गर्म हो जाएगी साथ में। इसे बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हम थोड़ी देर के लिए कुक होने देंगे। अब आप देख रहे होंगे ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है, ये बिल्कुल कुक हो गई है और रेडी हो चुकी है। और जब ये ठंडी हो जाए तो हम इसे बिल्कुल एक साफ़ और सूखे हुए कंटेनर में निकाल कर हम इसे स्टोर कर सकते हैं। हमारी अचार बनकर बिल्कुल रेडी है। तो मैं इसे एक कंटेनर में निकाल ले रही हूँ। आप इसका इस्तेमाल तुरंत कर सकते हैं, लेकिन अगर आप एक दिन के बाद इस्तेमाल करेंगे तो इसका जो टेस्ट है वो और अच्छी तरीके से डेवलप हो जाएगा और खाने में ये और ज़्यादा टेस्टी लगेगी। इसे धूप में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसे फ्रिज में रखकर लगभग पंद्रह से बीस दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं और फ्रिज के बाहर आप इसे लगभग एक हफ्ते तक बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको ध्यान रखना है कि हम इसे जो कुक करेंगे वो अच्छी तरीके से कुक कर लेंगे, इसमें मॉइस्चर ना हो। आप इसे दाल चावल के साथ, खिचड़ी के साथ, रोटियों के साथ, पूड़ियों के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी है। तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारी recipe पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपनी कमेंट्स पे लिखकर ज़रूर बताएं। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ एक नए वीडियो में। Thank you, thank you for watching.